What's up guys, I hope you all are doing well. मैं Kajal Sharma, स्वागत है आपका ClassesCampus पर, जहां मैं लेकर आई हूं आज आपके लिए Sunday Special सेशन। तो गाइस आज के Sunday Special होने वाला है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं, और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कीजिए subscribe and hit the bell icon. तो गाइस आज के स्पेशल, स्पेशल वीडियो में क्या स्पेशल है तो गाइस देख लेते हैं। तो गाइस आपने हा-, सुर्खियों में सुना होगा कि जो अटलांटिक ओशन है, हमारे अटलांटिक ओशन जो कि अमेरिका जहाँ पर स्थित है, वहाँ पर एक हैना नाम से क्या आया था, एक चक्रवात आया था। तो गाइज आज हम इसी के बारे में कि चक्रवात क्या होते हैं, कैसे आते हैं और किन किन क्षेत्रों में इनके क्या क्या नाम होते हैं, तो गाइज आज हम ये सब करेंगे डिस्कस। तो गाइज बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो गाइस सबसे पहले जान लेते हैं कि जो चक्रवात हैं वो बनते किस कैसे हैं। तो गाइस इसमें जियोग्राफी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वो लगता है। तो गाइस आपको वो जान लेना है, जहाँ पर आपका जियोग्राफी का भी कंसेप्ट क्लियर हो, हो जाएंगे। ठीक है गाइस, तो गाइस आप बात आती है कि जो है ना, जो चक्रवात आया है कहाँ पर, अटलांटिक ओशन में आया है, वो जो चक्रवात है यानी कि सभी चक्रवात हैं वो बनते किस तरीके से हैं। तो गाइस आपको जान लेना है कि जो चक्रवात हैं, जो चक्रवात हैं वो बनते कैसे हैं कि जब गर्मी होती है, जब गर्मी होती है तो जो गर्म हवा होती है, गर्मी के कारण, गर्मी के कारण जो गर्म हवाएं होती हैं वो ऊपर उठ जाती हैं, यानी कि जो गर्म हवाएं होती हैं गर्मी में वो हल्की होकर ऊपर उठ जाती हैं और उस स्थान पर क्या होती हैं, जो ठंडी, जो ठंडी हवाएं होती हैं वो उस खाली स्थान को वहाँ पर पहुँचने की कोशिश करती हैं। यानी कि गर्म हवा, गर्मी के कारण जब गर्म, गर्म हवाएं ऊपर उठ जाती हैं तो उस स्थान को घेरने के लिए जो ठंडी हवाएं होते हैं, होती हैं वो वहाँ पर उस स्थान पर पहुँचने के लिए प्रयास करती हैं। तो गाइस इसीलिए जो होता है यहाँ पर चक्रवात आता है। किस चीज़ से, पानी में होता है ये। और यहाँ पर जो जियोग्राफी का कौन सा सिद्धांत लगता है, तो गाइस यहाँ पर आपको ये नाम याद रखना है कि कोरियोलिस, कोरियोलिस बल का सिद्धांत यहाँ पर लगता है गाइस, किसमें, चक्रवात के सिद्धांत में। ठीक है, तो चक्रवातों में कौन सा सिद्धांत लगता है, कोरियोलिस बल या फोर्स लगता है कहाँ पर, चक्रवातों में। तो गाइस आपको याद रखना है कोरियोलिस बल। ठीक है गाइस, तो ये, ये एक ज्योग्राफी का एक क्या था, कंसेप्ट था जो आपको रखना है याद, कोरियोलिस बल। ठीक है गाइस, जो चक्रवातों में आता है यूज में। ठीक है गाइस, और अब जान लेते हैं कि जो चक्रवात होते हैं वो जो अब चक्रवात आया है यानी कि अटलांटिक ओशन में आया है, तो देख लेते हैं गाइस अटलांटिक ओशन कहाँ पड़ता है, इसकी लोकेशन जान लेते हैं। तो गाइस जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया है कि जो हम पूरे दुनिया भर में कितने ओशन हैं, कितने महासागर हैं, तो गाइस पांच महासागर हैं पूरी दुनिया में, और उसी के साथ सात क्या है, सात कॉन्टिनेंट है। लेकिन अब एक और आठवां, आठवां कॉन्टिनेंट क्या आया है, लाइट में आया है, जिसका नाम है जीलैंडिया जो कॉन्टिनेंट है, ठीक है। तो आठवां, आठवें की भी बात हो रही है, लेकिन अभी आपको रखना है याद कि सात कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है। तो आठवां भी है जिसको अभी फाइनलाइज नहीं किया गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि कौन कौन से जो ओशंस हैं और जो अटलांटिक ओशन अब न्यूज़ में है तो वो कहाँ पर है, उसकी लोकेशन आपको याद रखनी है। तो गाइस आप इधर से देखिए कि यहाँ पर है पैसिफिक ओशन, पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर, जो कि जो कि सबसे बड़ा महासागर है, जो कि आपको याद रखना है। और उसके बाद में अटलांटिक ओशन है, ठीक है, पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन। और अब देखिए गाइस ये कहाँ पर है, अमेरिका के पास है, यानी कि अमेरिका यूएसए कहाँ पर है, यहाँ पर स्थित है, और ये कहाँ पर है, अटलांटिक के पास है। तो गाइस जो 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 है ना, जो चक्रवात आया है उसने सबसे ज़्यादा किसको प्रभावित किया है, अमेरिका को प्रभावित किया है, ठीक है गाइस। और इसके बाद है आर्कटिक ओशन। तो guys Pacific ocean, Atlantic ocean और आर्कटिक ओशन जो कि है नॉर्थ पोल में, और उसी के साथ इंडियन ओशन है जहाँ पर क्या है, हमारा भारत बसा हुआ है, ठीक है। तो हमारा भारत कौन से ओशन में है, आपको याद रखना है इंडियन ओशन में, ठीक है गाइस। उसी के साथ नीचे है साउथ ओशन, यहाँ पर है साउथ ओशन, ठीक है गाइस, साउथ ओशन है यहाँ पर, कहाँ पर, नीचे, यानी कि साउथ पोल में कौन सा है, साउथ ओशन है। इसी के साथ गाइस ये दिख रहा होगा आपको पैसिफिक ओशन, जो किसका पार्ट है, इसी का पार्ट है। इस पैसिफिक ओशन का यह पार्ट है जो कि मैंने आपको बताया ज़्यादा बड़ा है, इसलिए ये दो साइड में दिख रहा है आपको, ठीक है गाइस। तो और इसी के साथ जो सेवन कॉन्टिनेंट है, ये हो गए सेवन ओशंस, फाइव ओशंस, और ये कौन से है, सेवन कॉन्टिनेंट्स कौन कौन से हैं गाइस। तो गाइस नॉर्थ अमेरिका जहाँ पर अमेरिका है और जहाँ पर जिसके पास क्या है, अटलांटिक ओशन है। तो गाइस यहाँ पर आया है क्या है ना, है ना जो है हरिकेन है, ठीक है गाइस, है ना चक्रवात है। और उसी के साथ जो सेकंड है यूरोप, फिर एशिया जहाँ पर कि हमारा भारत है, और अफ्रीका, साउथ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया और एंटार्क्टिका। और साथ और गाइज जो हमारा एट्थ, एट्थ जो निकला है क्या, वो कॉन्टिनेंट निकला है, वो कहाँ पर है, वो यहाँ पर पाया गया है, ठीक है, जिसका नाम जीलैंडिया है और न्यूजीलैंड उसका पार्ट है, ठीक है गाइज। तो आपको याद रखने हैं ये seven continents and five oceans, ठीक है। तो कौन से ओशन में आया है, अटलांटिक ओशन में ये आया है। और इसी के साथ गाइज आपको याद रखना है कि जो, कि जो ये चक्रवात हैं, इनके विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में क्या अलग अलग नाम होते हैं। तो गाइज़ आपको वो भी याद रखना है। तो गाइज़ देख लीजिए, जैसे कि मैंने आपको अभी वर्ल्ड मैप दिखाया था, उसी के अकॉर्डिंग देख लीजिए कि गाइज़ जो मैंने आपको यहाँ पर, मैंने आपको यहाँ पर क्या बताया था, अटलांटिक ओशन दिखाया था, और यहाँ पर क्या है, ये नॉर्थ अमेरिका है। ठीक है, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट है और यहाँ पर मैंने आपको अटलांटिक ओशन दिखाया था। तो गाइस जो है ना, जो है ना चक्रवात है वो कहाँ पर आया है, यहाँ पर आया है। तो गाइस इसको क्या बोलेंगे हम, हरिकेन बोलेंगे, है ना, हरिकेन। ठीक है गाइस, है ना, हरिकेन बोलेंगे इसको इसलिए। और फिर यहाँ पर आप आइए हमारे इंडियन ओशन में। तो गाइस जब हम, जब भी हमारे यहाँ पर उड़ीसा में अधिकतर यहाँ पर चक्रवात आते हैं तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, साइक्लोन्स बोलते हैं। ठीक है, तो हमारे जो इंडियन ओशन है वहाँ पर क्या बोला जाता है चक्रवातों को, वहाँ साइक्लोन्स बोला जाता है। इसी के साथ यहाँ पर यानी कि ये south China, south China Sea के पास क्या बोला जाता है चक्रवातों को, टाइफून बोला जाता है, जो कि आपको याद रखना है। और साथ ही गाइज यहाँ पर है नीचे क्या, ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया में क्या बोला जाता है चक्रवातों को, तो आपको याद रखना है guys willy willy, willy willy बोला जाता है क्या चक्रवातों को, विली विली चक्रवातों को बोला जाता है कहाँ पर, ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलियाई क्षेत्र में क्या बोला जाता है, विली विली बोला जाता है किनको, चक्रवातों को। तो गाइस आपको याद रखना है हरिकेन बोला जाता है कहाँ पर, अटलांटिक ओशन में। और जो है ना जो चक्रवात है वो कहाँ पर आया है, अटलांटिक ओशन में। तो गाइस जो है ना जो क्या है चक्रवात है उसको क्या बोला जाएगा, हरिकेन बोला जाएगा। तो है ना हरिकेन आया है कहाँ पर, अटलांटिक ओशन में। और जो सबसे ज्यादा प्रभावित कर रहा है वो किसे कर रहा है, यूएसए को प्रभावित कर रहा है, क्योंकि यूएसए पास है सबसे किसके, अटलांटिक ओशन के। तो ठीक है गाइस, ये आपको याद रखना है। और इसी के साथ देख लेते हैं कि जो कि जो चक्रवात होते हैं वो किस तरीके से बनते हैं। ठीक है गाइस, जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कोरियोलिस बल, उसका आप देख लेते हैं उसकी एप्लीकेशन के किस तरीके से ये बनते हैं। ठीक है गाइस, तो गाइस कोरियोलिस बल बताया था मैंने कि जब गर्म हवाएं चलती हैं तो वो गर्म हवाएं जो होती हैं वो हल्की हो जाती हैं और हल्की होने के कारण वो ऊपर उठ जाती हैं और उनकी इस जगह कौन ले लेती हैं, ठंडी हवाएं ले लेती हैं जो उस जगह पर आने का प्रयास करती हैं जिस जगह पे जो गर्म हवाएं हैं वो उठती हैं। तो गाइस आपको याद रखना है कि जैसे कि ये है अर्थ, गाइस याद रखना है आपको कि ये है अर्थ, मान लीजिए ये है अर्थ और इसके ऊपर है क्या, नॉर्थ पोल। ठीक है, तो नीचे है क्या, साउथ पोल। जैसे कि मैंने आपको मैप देखने का तरीका भी बताया हुआ है कि ऊपर नॉर्थ होता है, नीचे साउथ होता है और साइड में ईस्ट होता है, लेकिन अभी इसको हमें याद नहीं रखना है। तो गाइस ऊपर नॉर्थ है और नीचे साउथ है। तो गाइस जो कि ये चक्रवात होते हैं किस तरीके से बनते हैं, तो गाइस देखिए ये है नॉर्थन हेमिस्फेयर, हेमिस्फेयर बोल दीजिए या पोल बोल दीजिए, लेकिन यहाँ पर हेमिस्फेयर ही बोलना है आपको। तो गाइस जो जो चक्रवात होते हैं वो दो तरीके से आते हैं। तो गाइस किस किस तरीके से आते हैं? तो गाइस नॉर्थ हेमिस्फीयर में किस तरीके से चक्रवात आते हैं? तो वो वो आते हैं एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज चक्रवात आते हैं कहाँ पर? नॉर्दर्न नदर्न हेमिस्फीयर में। तो एंटी एंटी क्लॉकवाइज कैसे चक्रवात होते हैं देख लेते हैं। गाइस इस तरीके से, जैसे कि घड़ी की विपरीत दशा में, जैसे कि ऐसे गाइस देखिए इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज यहाँ पर चक्रवात आते हैं कहाँ पर? नदर्न हेमिस्फीयर में। और गाइस इसी के साथ जो सदर्न हेमिस्फीयर है यानी कि नीचे वाला पार्ट है किसका? अर्थ का, तो यहाँ पर किस तरीके के चक्रवात आते हैं? तो गाइस आपको याद रखना है कि यहाँ पर क्लॉकवाइज चक्रवात आते हैं, क्लॉकवाइज चक्रवात आते हैं, यानी कि इस तरीके से, यानी कि जो घड़ी होती है उसकी सुइयां इस तरीके से चलती हैं। तो गाइस इसी तरीके से यहाँ पर सदर्न हेमिस्फीयर में कैसे आते हैं चक्रवात? क्लॉकवाइज चक्रवात आते हैं, जबकि नदर्न हेमिस्फीयर में कैसे आते हैं? एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो घड़ी की विपरीत दशा में क्या आते हैं यहाँ पर? नदर्न हेमिस्फीयर, यानी कि इस वाले भाग में जो चक्रवात आते हैं, ठीक है गाइस, वहां पर कैसे आते हैं? एंटी क्लॉकवाइज। और इस वाले पोर्शन में पृथ्वी के अर्थ के इस वाले पोर्शन में कौन से चक्रवात आते हैं? तो वो आते हैं क्लॉकवाइज चक्रवात। तो गाइस आपको याद रखना है। तो आप गाइस इस पिक में देखिए, आप इस पिक्चर्स में देखिए कि जो चक्रवात है, जो साइक्लोन है, वो किस तरीके से चल रहा है। तो गाइस आप इस साइड से देखिए, आप इस साइड से देखिए, जरा फोकस कीजिए। तो गाइस चक्रवात है वो इस तरीके से चल रहा है, इस तरीके से चल रहा है, यानी कि कैसे ये ये नॉर्थ ये एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है। ठीक है गाइस, एंटी क्लॉकवाइज जो चक्रवात हैं वो चल रहे हैं। और इसी के साथ जो सदर्न हेमिस्फीयर में किस तरीके से, यानी कि नीचे वाले में, नीचे वाले पोर्शन में कैसे चल रहे हैं चक्रवात, तो गाइस देखिए यहाँ से ये इस तरीके से एरो के निशान को देखिए, इस तरीके से ये चक्रवात चल रहे हैं, यानी कि क्लॉकवाइज ये चक्रवात चल रहे हैं, जैसे कि घड़ी की सुइयां चलती हैं। तो गाइस आपको ये याद रखना है और ये याद रखना है कि नदर्न हेमिस्फीयर में किस तरीके से चक्रवात आते हैं, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज आते हैं, और सदर्न हेमिस्फीयर में किस तरीके से आते हैं? क्लॉकवाइज आते हैं। तो गाइज यह था आज का हमारा एनालिसिस किसका? चक्रवातों का। आई होप आपको पसंद आया होगा। और गाइज अगर पसंद आया आए तो हमारे वीडियोस को जरूर लाइक कीजिए और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिए। Thanks for watching guys.